नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो पे। तो मैंने जो आज का वीडियो होने वाला काफ़ी खास होने वाला है, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए कुछ ऐसे आप लोगों के लिए कुछ ऐसे हाई ग्राफ टॉप टेन गेम लेके आया हूँ आपके मिड रेंज वाले पीसी लैपटॉप पे, जो कि मक्खन जैसे चलेंगे। एंड दोस्तों ये सब न्यूली गेम है, कोई मैं आपको वो ओल्ड सेंचुरी का गेम नहीं दे रहा हूँ। एंड इन सभी का ग्राफिक्स रियलिस्टिक है, मतलब एक नेक्स्ट लेवल का ग्राफिक्स आपको देखने को मिलेगा। और ये सभी गेम ओपन वर्ल्ड है। बस चार जी बी रैम है और Intel H D graphic card और प्रोसेसर I three या उससे भी कम है, और उसमें आप कुछ अच्छे हाई ग्राफिक्स गेम खेलना चाहते हैं जो कि ओपन वर्ल्ड हो, तो भैया ये वीडियो सिर्फ आप ही के लिए होने वाला है। वीडियो को देखते हो लाइक नहीं करते हो, देखो यार दिल छल्ली छल्ली कर देता है यार, लाइक करके जरूर नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा देना और जो बेल आइकन है उसको ऑल में कर लेना। ये तीन चीज करोगे तो यार तुम करोड़पति बन जाओगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बल्कि जो हमारा फर्स्ट गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है Saints Row four. And Saints Row four की बात करें तो भैया एक 2000 का action adventure open world video game है जिसे डेवलप किया गया वेल के द्वारा एंड इसे पब्लिश किया गया डीप सिल्वर के द्वारा। एंड ये तो गेम आपके सभी Platfrom के लिए काफ़ी आसानी तरीके से उपलब्ध है। आप इसे अपने PC platform, PlayStation four, Xbox and ETC में काफ़ी आसानी तरीका से खेल सकते हो। गेम की मोड की बात करें तो भाई यहाँ पर आपको मल्टीप्लेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस गेम में बेसिकली स्टोरी लाइन क्या है, आपको जो वर्ल्ड मिलता है वहाँ पर एलियंस अटैक कर देते हैं, आपको सिंपली अपनी जो सिटी रहते है उसे एलियन से बचाना रहता है एंड काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग मिशंस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड इस गेम की सबसे अच्छी बात क्यों हमने इस गेम को अपने लिस्ट पर रखा, क्योंकि यार इस गेम को जो ग्राफिक्स क्वालिटी है वो काफ़ी रियलिस्टिक है। कि मेरे को सबसे अच्छी बात ये लगती है कि इस गेम का जो ग्राफिक्स क्वालिटी है वो काफ़ी ओपी यहाँ पर आपको ग्राफिक्स क्वालिटी देखने को मिल जाता है। तो अगर आप एक हाई ग्राफिक्स गेम खोज रहे हैं अपने मिड रेंज वाले पीसी या लैपटॉप के लिए, तो भैया सैंट्स रो फोर सिर्फ आप ही के लिए बना हुआ है। बात कर ले इस गेम की सिस्टम रिक्वायरमेंट की कि भैया मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट क्या होना चाहिए, बस रैम चार जी बी होना चाहिए, ग्राफिक कार्ड पाँच सौ बारह एम बी होना चाहिए। प्रोसेसर की बात करें तो भैया डुअल कोर में गेम आराम से चल जाएगा। स्पेस की बात करें तो मात्र दस जी बी के आसपास स्पेस खाली रखना अपने पीसी या लैपटॉप पे। और अगर आप सोच रहे हैं कि भाई इंस्टॉल करूँ यार मेरे पास तो गेम ही नहीं है, कोई बात नहीं, कूद फान के मेरे वेबसाइट पर जाए एंड इस गेम को इंस्टॉल कर ले। तो वेल गाइस बढ़ते हैं हमारे सेकंड गेम के ऊपर। जो हमारा सेकंड गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है G T A San Andreas definitive edition. ये सैन एंड्रियास डेफिनेटिव एडिशन को ग्यारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को लॉन्च किया गया था। बेसिकली ये गेम आपका action adventure open world video game है एंड इस गेम को आप बखूबी जानते हैं यार, हमारा चाइल्डहुड गेम है। But wait wait wait, twist यहाँ पर आता है कि भैया ये डेफिनेटिव एडिशन है, यहाँ पर एक नेक्स्ट लेवल का ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। एंड सबसे अच्छी बात दोस्तों ये है कि जो डेफिनेटिव एडिशन अपने को देखने को मिलता है यार उसको तो मतलब क्या ही बताऊं, अगर आप जी टी ए फाइव खेल नहीं पाते तो भैया G T A San Andreas definitive edition खेलो, पूरा मजा आएगा जी टी ए फाइव का भाई आपका, क्योंकि पूरा ग्राफिक्स आपका जी टी ए फाइव जैसा कर दिया गया है, पूरा रियलिस्टिक ग्राफिक्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है।
गेम की मोड की बात करें तो भैया गेम सिंगल प्लेयर आता है एंड ये आपके सभी Platfrom के लिए काफ़ी आसानी तरीके से उपलब्ध है। आप इसे PC platform, Xbox, PlayStation 4 और प्लेस्टेशन 5 में, इनफैक्ट एंड्रॉयड में भी आराम से खेल सकते हो। आप सभी को पता है कि जी टी सैन एंड्रियास में अपने को काफ़ी बड़ा मैप देखने को मिल जाता है। मैप के साथ जब आपको नेक्स्ट लेवल का ग्राफिक्स मिले तो भैया खेलने का यार मज़ा ही कुछ और आता है। तो अगर आपके पास एक मिड रेंज वाला पीसी है तो भैया इस गेम को ज़रूर से खेलना। मैंने इस गेम को चार जी बी रैम पे टेस्ट किया है, बिना लैग बिना किसी इशू के चल रहा है भैया। तो भैया रैम की बात करें तो मात्र चार जी बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो भैया इंटेल एच डी ग्राफिक में काफ़ी आसानी तरीके से चल जाएगा। प्रोसेसर की बात करें तो I three का आपके पास प्रोसेसर होना चाहिए। स्पेस की बात करें तो भाई ट्वेंटी थ्री जी बी के आसपास स्पेस खाली रखना इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। पहले बोला वही करो, कूद फान के हमारे वेबसाइट पे जाओ, गेम को इंस्टॉल कर लो। तो वेल गाइस बढ़ते हैं हमारे थर्ड गेम। थर्ड गेम निकल के आता है, उस गेम का नाम है just cause three.
के ऊपर।
And well guys just cause three two thousand fifteen का action adventure open world video game है, जिसे डेवलप किया गया एवलांच स्टूडियो के द्वारा एंड इसे पब्लिश किया गया स्क्वायर यूनिक्स के द्वारा। बेसिकली ये जस्ट कॉज सीरीज का सीरीज का ये थर्ड गेम है एंड ये गेम आपके सभी Platfrom के लिए काफ़ी आसानी तरीके से उपलब्ध है। आप इसे PlayStation 4, Xbox, Microsoft Windows में काफ़ी आसान तरीका से खेल सकते हो। गेम की मोड की बात करें तो भैया गेम यहाँ पर आपको सिंगल प्लेयर देखने को मिलता है। गेम की बात करें तो भैया गेम काफ़ी ओपी है, यहाँ भी आपको काफ़ी अच्छा रियलिस्टिक ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। आपके मन में एक सवाल ज़रूर होगा कि भैया इस गेम का तो मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट ही सिक्स जी बी से चालू होता है, हम थोड़ी ना खेल पाएंगे अपने चार जी बी रैम पे। बट यहाँ पर फॉर your correction मैं बता दूं कि इस गेम को आप चार जी बी रैम में काफ़ी आसानी तरीका से खेल सकती हो, क्योंकि अगर मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करें तो चार जी बी रैम होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें एक जी बी का नीड है एंड दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो I three में गेम आराम से चल जाएगा। स्पेस की बात करें फोर्टी जी बी के आसपास स्पेस खाली होना चाहिए इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। तो भाई ये है इस गेम का मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट। अपन इस सिस्टम रिक्वायरमेंट में इस गेम को टेस्ट किया है और अगर आप इस गेम को मीडियम सेटिंग में भी खेलते हो तो भी इसका जो ग्राफिक्स क्वालिटी है वो काफ़ी रियलिस्टिक यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। और गेम दोस्तों पूरा ओपन वर्ल्ड है, आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है क्योंकि इसमें आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग मिशंस देखने को मिल जाएंगे एंड आप इधर उधर भटक भटक भी सकते हो आफ्टर गेम खेलने के बाद, मतलब पूरा एंजॉय कर सकते हो फ्रीली इस सिटी को। तो वेल गाइस ये था हमारा थर्ड गेम। बढ़ते हैं हमारे फोर्थ गेम के ऊपर। तो वेल गाइस जो हमारा फोर्थ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है G T A three definitive edition. G T A San Andreas का डेफिनेटिव एडिशन बताया था, सेम जी टी ए थ्री का भी एक रीमेक अभी न्यूली रिलीज हुआ है रॉकस्टार के द्वारा। तो जो जी टी ए थ्री दोस्तों वो ग्यारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस को रिलीज़ हुआ था रॉकस्टार गेम के द्वारा एंड बेसिकली ये गेम आपके सभी Platfrom के लिए काफ़ी आसान तरीका से उपलब्ध है। आप इसे PlayStation 4, Xbox, PlayStation 5, Android, in fact अपने पीसी Platfrom के लिए काफ़ी आसान तरीका से इंस्टॉल कर सकते हो।
एंड वेल गाइस, ये गेम की बात करें तो भैया जो आप चाइल्डहुड में जी टी ए थ्री खेलते थे उस टाइप का ग्राफिक्स यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा, उससे ओपी ग्राफिक्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। मतलब यार पूरा गेम का काया पलट दिया गया है यार, आपको लगेगा कि नहीं मैं यहाँ पर जी टी ए थ्री खेल रहा हूँ। काफ़ी सारे रिफ्लेक्शन इसमें ऐड किए गए हैं। एंड यार सच बताऊँ तो यार आप जैसे कि देख सकते हो गेम को, यार कतई नेक्स्ट लेवल का यहाँ पर गेम रॉकस्टार ने बना दिया है। तो भैया ये भी एक हाई ग्राफिक्स गेम आता है रेंज वाले पीसी या लैपटॉप पे। एक्चुअली इस गेम का भी सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो भी कुछ ज़्यादा नहीं है। रैम की बात करें तो मात्र चार जी बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो भैया पाँच सौ बारह एम बी नीड है। एंड दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो I three में गेम काफ़ी आसानी तरीका से चल जाएगा। स्पेस की बात करें तो भैया आठ जी बी के आसपास स्पेस ख्याल रखना इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। गेम नहीं है कोई बात नहीं, जैसे मैंने पहले कहा था कूद फान की मेरे वेबसाइट पे जाओ, वहाँ पर आपको गेम मिल जाएगा। तो वेल गाइस काफ़ी ओपी गेम है, आप ज़रूर से इसे ट्राई करना। काफ़ी हाई ग्राफिक्स गेम है आपके मिड रेंज वाले पीसी या लैपटॉप के लिए। आपका एक भी डेटा वेस्ट नहीं होगा, जितना भी मैं गेम सीरीज़ बता रहा हूँ पूरा पैसा वसूल है। यहाँ पर हम बढ़ते हैं हमारे फिफ्थ गेम के ऊपर। जो हमारा फिफ्थ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है need for speed most wanted. Game काफ़ी पुराना है, अभी आपको गेम्स मिल रहे हैं उस हिसाब से यहाँ पर आपको ग्राफिक्स क्वालिटी देखने को मिल जाता है। तो बल्कि इस need for speed most wanted एक open world racing video game है। इसे डेवलप किया गया गेम्स के द्वारा एंड इसे पब्लिश किया गया इलेक्ट्रॉनिक आर्ट्स के द्वारा। एंड बेसिकली ये गेम आपके सभी Platfrom के लिए काफ़ी आसानी तरीके से उपलब्ध है। आप इसे PC platform, Android platform, PlayStation three, PlayStation four, अपने आईओएस Platfrom में भी आराम से खेल सकते हो। मोड की बात करें तो भैया मल्टीप्लेयर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, मतलब अपने फ्रेंड्स के साथ काफ़ी आसानी तरीका से काफ़ी आसानी तरीका से खेल सकते हो। एंड वेल गाइस गेम की बात करें तो नाम से ही पता चल जाएगा आपको need for speed most wanted, मतलब कि यहाँ पर आप रेसिंग करते टाइम आपके पीछे पुलिस लगने वाली है, तो भैया गेम खेलने का मज़ा ही कुछ और रहेगा। और यहाँ पर जब आप रेसिंग करोगे तो भैया जो आपको एनवायरनमेंट देखने को मिलेगा वो पूरा ओपन वर्ल्ड यहाँ पर एनवायरनमेंट आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी मज़ा आने वाला है। एंड ग्राफिक्स क्वालिटी तो भाई आप कॉम्प्रोमाइज़ ही मत करना, ये मत सोचना कि यार ग्राफिक्स क्वालिटी काफ़ी डल रहा है, काफ़ी ओपी एंड काफ़ी हाईली रेजोल्यूशन इस गेम का जो ग्राफिक, काफ़ी रियलिस्टिक ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करें तो भैया काफ़ी कम सिस्टम रिक्वायरमेंट है। रैम की बात करें तो भैया दो जी बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो हो तो भी ठीक, ना हो तो भी ठीक। प्रोसेसर की बात करें तो भैया डुअल कोर में गेम चल जाएगा। स्पेस की बात करें तो भैया टेन जी बी के आसपास स्पेस खाली होना चाहिए इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। और अगर आपका मन मानता है चलो एक बार ट्राई करके देखते हैं, तो भैया लिंक है नीचे वेबसाइट का, वहां से आप इस गेम को इंस्टॉल कर सकते हो। तो वेल गाइस बढ़ते हैं हमारे सिक्स्थ गेम के ऊपर। ये जो हमारा सिक्स्थ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है कि G T A Vice City definitive edition को दो हज़ार इक्कीस इलेवेंथ नवंबर को रिलीज़ किया गया था। एंड ये action adventure open world video game है।
जिसे डेवलप किया गया रॉकस्टार गेम्स के द्वारा। एंड बेसिकली आप इसे प्लीज़ कंपेयर मत करना वो पुराने वाइस सिटी पे। आप नीचे कमेंट सेक्शन में ये मत बोलना कि भैया इसका ग्राफिक्स थोड़े ना रियलिस्टिक होगा, आप तो जी टी ए फाइव में रन कर रहे हो, तो भैया ये G T A Vice City का डेफिनेट डेफिनेटिव एडिशन है, तो आप इसे अपने मिड रेंज वाले पीसी या लैपटॉप पे काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स के साथ खेल सकते हो। एंड इनफैक्ट ये आपके सभी Platfrom के लिए उपलब्ध है। आप इसे अपने पीसी Platfrom, PlayStation 4, Android के लिए भी जल्दी आने वाला है। की बात करें तो भैया यहाँ पर आपको सिंगल प्लेयर देखने को मिलता है। एंड गेम हमारा चाइल्डहुड है, गेम को यहाँ पर एक्सप्लेन करने का कोई ज़रूरत नहीं है। बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि इस गेम को जो ग्राफिक्स क्वालिटी है वो टोटली नेक्स्ट लेवल का ग्राफिक्स क्वालिटी है। एंड ये आपके मिड रेंज वाले पीसी लैपटॉप पे काफ़ी अच्छे तरीके से रन करेगा एंड काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स में चलेगा भाई। एंड इस गेम का जो मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पर मैं रिवील कर देना चाहता हूँ। रैम की बात करें तो मात्र चार जी बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो मिनिमम एक जी बी नीड है। एंड दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो I three में गेम आराम से चल जाएगा। स्पेस की बात करें तो बारह जी बी के आसपास स्पेस ख्याल रखना अपने पीसी लैपटॉप पर इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। वही बात मैं फिर से दोहराना चाहूँगा कि अगर आप इस गेम को ट्राई करना चाहते हैं तो वेबसाइट पर लिंक है, जाकर ट्राई कर सकते हैं। तो वेल गाइस बढ़ते हैं हमारे सेवेंथ गेम के ऊपर। वेल जो हमारा सेवेंथ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है Far Cry three. Far Cry three की बात करें तो भैया ये 2012 का first person shooting video game है जिसे डेवलप एंड पब्लिश किया गया यूबीसॉफ्ट के द्वारा। एंड फार क्राई सीरीज का ये थर्ड गेम निकल के आता है। एंड वेल गाइस गेम की बात करें तो गेम आपके सभी Platfrom के लिए काफ़ी आसानी तरीके से उपलब्ध है। आप इसे PC platform, PlayStation 4, PlayStation 3, Xbox, Xbox 360 में काफ़ी आसानी तरीके से खेल सकते हो। गेम की बात करें बात करें तो भैया गेम में आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग मिशन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आप एक फॉरेस्ट पे जाते हो जहाँ पर आप इधर उधर भटक फटक जाते हो, बट हमारा जो गेम का हमने लिस्ट में क्यों ऐड किया है, क्योंकि इस गेम का जो ग्राफिक्स क्वालिटी वो काफ़ी रियलिस्टिक है। मतलब आपके मिड रेंज वाले पीसी लैपटॉप पे आपको अच्छे ग्राफिक्स में ये गेम खेलने का मौका देखने को मिल जाता है। गेम टोटली ओपन वर्ल्ड है, या वो हर एक चीज़ कर सकते हो जो कि आप एक ओपन वर्ल्ड गेम में करते हो। तो सबसे बेस्ट, अगर आप एक बेस्ट स्टोरी लाइन और हाई ग्राफिक्स गेम खोज रहे हो अपने मिड पीसी लैपटॉप पे, तो भैया ये गेम सिर्फ आप ही के लिए बना हुआ है। गेम की सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करें तो जीबी होना चाहिए भैया, और ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो मात्र पाँच सौ बारह नीड एंड दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो भैया I three में गेम मक्खन जैसा चल जाएगा, उससे कम है तो भी चल जाएगा। और स्पेस की बात करें तो भैया बीस जी बी के आसपास स्पेस ख्याल रखना अपने पीसी लैपटॉप पे इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। और अगर आप इस गेम को इंस्टॉल करना चाहते हो तो भैया शर्माने की कोई बात नहीं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाकर इंस्टॉल कर लो। तो वेल गाइस बढ़ते हैं हमारे एट्थ गेम के ऊपर। तो जो हमारे लिस्ट में एट्थ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है Batman Arkham Knight. Batman Arkham Knight 2015 का action adventure open world video game है जिसे डेवलप किया गया रॉकस्टेडी के द्वारा। ये सभी Platfrom के लिए काफ़ी आसानी तरीके से उपलब्ध है। आप इसे पीसी, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox में काफ़ी आसान तरीके से खेल सकते हो। गेम की मोड की बात करें तो भैया आप सिंगल प्लेयर खेल सकते हो, मल्टीप्लेयर का इसमें कोई भी ऑप्शन नहीं है।
गेम की बात करें तो भैया गेम का ग्राफिक्स काफ़ी ओपी है, काफ़ी रियलिस्टिक गेम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे वो काफ़ी बड़ा है, मतलब पूरा आपको ओपन वर्ल्ड एनवायरनमेंट देखने को मिल जाता है। बेसिकली गेम में करना क्या रहता है, यहाँ पर आपको मिशंस दिए जाते हैं, अपने सिटी को प्रोटेक्ट करना रहता है, और आप जो आपका मेन कैरेक्टर रहता है बैटमैन का, वो अपने गौतम सिटी को प्रोटेक्ट करता है अपने दुश्मनों से। तो वेल गाइस बेसिकली यही गेम का कंसेप्ट है। एंड इस गेम का जो मिशन है दोस्तों, काफ़ी इंटरेस्टिंग मिशन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। एंड आपको एक पल के ऐसा लगेगा कि भैया मैं ही बैटमैन हूँ। गेम की सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करूँ, रैम की बात करूँ तो मिनिमम चार जी बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो मिनिमम वन जी बी नीड है। तो प्रोसेसर की बात करें तो I three में गेम आराम से चल जाएगा। स्पेस की बात करें तो भैया मात्र पैंतीस जी बी के आसपास स्पेस खाली रखना अपने पीसी या लैपटॉप पे इस गेम को इंस्टॉल करने के लिए। और अगर आप इस गेम को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो भैया लेट किस बात की, कूद फान के मेरे वेबसाइट पे आ जाओ एंड इस गेम को इंस्टॉल कर लो। तो वेल गाइस इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे नाइन्थ गेम के ऊपर। बल्कि जो हमारा नाइन्थ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है मिरर्स एज कैटलिस्ट। एंड दोस्तों मिरर्स एज कैटलिस्ट गेम है जिसे डेवलप किया गया डाइस के द्वारा एंड इसे पब्लिश किया गया इलेक्ट्रॉनिक आर्ट्स के द्वारा। एंड बेसिकली ये गेम आपकी सभी Platfrom के लिए उपलब्ध है, इसी के लिए उपलब्ध है, प्लेस्टेशन 4 के लिए उपलब्ध है, एक्सबॉक्स के लिए उपलब्ध है। गेम की बोर्ड की बात करें तो भैया गेम यहाँ पर आपको सिंगल प्लेयर देखने को मिल जाता है। गेम की बात करें तो भैया गेम का क्या कहना, आप जैसे ग्राफिक्स देख सकते हो, यहाँ पर आपको एक Platfrom मिलता है, यहाँ पर आपको मिशंस दिए जाते हैं एंड वहाँ पर आपको मिशंस को कंप्लीट करना रहता है। एंड जहाँ पर आप मिशंस कंप्लीट करोगे वहाँ पर आपको पूरा ओपन वर्ल्ड व्यू मिलेगा। एंड सबसे अच्छी बात दोस्तों कि इस गेम का जो ग्राफिक्स क्वालिटी वो काफ़ी ज़्यादा रियलिस्टिक है। एंड आपकी जो मिड रेंज वाली पीसी लैपटॉप है उसमें गेम आराम से चलेगा, आप पूरा मज़ा ले सकते हो इस गेम का। गेम के सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करें तो भैया रैम की बात करें तो मात्र चार जी बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो मिनिमम वन जी बी नीड है। दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो भैया I three में गेम आराम से चल जाएगा। स्पेस की बात करें ट्वेंटी जी बी के आसपास स्पेस खाली रखना इस गेम को प्ले करने के लिए। अगर आपका मन कर रहा है चलो यार देख लेते हैं यार कैसा गेम है, तो शर्माने की कोई बात नहीं, वेबसाइट पे जाना है, गेम को इंस्टॉल करना और प्ले करना है। तो वेल गाइस इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे आखिरी और टेंथ गेम के ऊपर। जो हमारा टेंथ गेम निकल के आता है उस गेम का नाम है taxi chaos. And basically taxi chaos आपका एक open world racing video game है जो कि आपके सभी Platfrom के लिए काफ़ी आसानी तरीके से उपलब्ध है। आप इसे PlayStation 4, Microsoft Windows, Xbox One में काफ़ी आसानी तरीके से खेल सकती हो। गेम की बात करें तो गेम को रिलीज़ किया गया ट्वेंटी थर्ड फरवरी 2021 को। लेटेस्ट गेम है दोस्तों। एंड यहाँ पर आप एक टैक्सी ड्राइवर का किरदार निभाते हो। यहाँ पर आपको मिशंस दिए जाते हैं, आपको अपने कस्टमर को उनके डेस्टिनेशन में ड्रॉप करना रहता है। जब आप यहाँ पर मिशन कंप्लीट करोगे तो यहाँ पर जो आपको एनवायरनमेंट देखने को मिलेगा वो टोटली ओपन वर्ल्ड देखने को मिल जाता है। दूसरी बात की दोस्तों इस गेम का जो ग्राफिक्स क्वालिटी वो काफ़ी रियलिस्टिक है, मतलब काफ़ी ओपी ग्राफिक्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। साथ साथ जब आप इस गेम को खेलोगे तो भैया आप एक पूरा आपको एक टैक्सी ड्राइवर का मतलब एक्सपीरियंस होगा। अगर आप टैक्सी चलाना चाहते हैं, मतलब कभी चला नहीं पाए, तो भाई ये गेम सिर्फ आप ही के लिए बना हुआ है बस।
एंड इस गेम की जो सिस्टम रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पर रिवील कर देना चाहता हूँ। तो वेल गाइस, रैम की बात करें तो मात्र चार जी बी होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड्स की बात करें तो मात्र वन जी बी का नीड है। एंड दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो आई थ्री में गेम हमारा काफ़ी आसानी तरीके से चल जाएगा। स्पेस की बात करें तो भैया पाँच जी बी के आसपास स्पेस खाली होना चाहिए इस गेम को खेलने के लिए। तो वेल गाइस, यही कुछ टॉप टेन गेम थे आपके चार जी बी रैम वाले पीसी लैपटॉप पे। और जो मैं टॉप टेन गेम आपको बताया हूँ ये हर एक गेम आपके चार जी बी रैम पे चलेंगे, काफ़ी मक्खन जैसा चलेंगे और आप हाई ग्राफिक्स का यहाँ पर एक्सपीरियंस ले पाओगे। दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और जाहिर सी बात है पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो कि तुम कभी करते नहीं हो। लाइक करोगे तुम्हारा क्या बिगड़ जाएगा, देखते हो लाइक करके नहीं जाते हो, तो प्लीज़ लाइक करके ज़रूर जाना। और एक बात दोस्तों कि अगर आप कुछ भी ऐसा दिक्कत आता है या आपको गेम कुछ, कुछ इनमें से दसों गेम चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करो ना भैया। वो डिस्क्रिप्शन नाम का एक कुछ जगह होता है, वहाँ पर आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, एक बटन दबाना, क्लिक करके ज्वाइन हो जाना। तो मैं मिलता हूँ एक और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना, अच्छे से रहना, जीएफ के साथ घूमना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।